दे केरिल स्टोरी का जादू बॉक्स आफिस पर लगातार बना हुआ है ना तो इस फिल्म को लेकर जारी विवात खतम हो रहे हैं और ना हे फिल्म के चर्चे थम रहे हैं कहानी के साथ साथ फिल्म की चारो एक्ट्रिस के काम की तारीव भी हो रही है लेकिन फिल्म में विलन बनी आसिफा को भी काफी पसंद किया जा रहा है आसिफा का रियल नाम सोनिया बलानी है सोनिया ने टीवी सीरियल से अपने करियर की शुरुआत की थी अब टीवी से रेकर बड़े परदे का सफर करने वाली सोनिया बलानी काफी चटचा में है आसिफा ने अपने किर्दार को बख्षू भी निभाया है पूरी फिल्म में हिजाब पहने दिखी आसिफा रियल लाइफ में काफी ग्लैमरेस है सोनिया बलानी का सोशल मीडिया अकाउंट उनकी ग्लैमरेस तस्वीरों से भरा हुआ है सोनिया ने इससे पहले कई शो में काम किया है जिसमें बड़े अच्छे लगते हैं डिटेक्टिब दीदी तु मेरा हीरो जैसे नाम शामिल है सोनिया को इस फिल्म के लिए उतनी फीस तो नहीं मिली देकिन उनका काम काफी निखर कर सामने आया है सोनिया बलानी को एक्टिंग के साथ साथ डांसिंग और फिटनेस का भी काफी शौक है हलाकि वे सैफ अली खान की फिल्म बाजार में भी एहम किरदार निभा चुकी है फिल्म तुम्बिन टू में भी सोनिया नजर आ चुकी है दे केरल स्टोरी को मिला कर ये सोनिया की तीसरी फिल्म है सोनिया अपनी परसनल लाइफ को प्राइवेट रखना पसंद करती है फिलाल वे अपना पूरा फोकस अपने करियर पर रखना चाती है दे केरला स्टोरी के बाद उमीद की जा रही है कि सोनिया बलानी को और भी अच्छी अच्छी फिल्मों में काम करने का मौका मिल सकता है अगर आपने भी दे केरला स्टोरी देखी है सोनिया बलानी का काम देखा है तो हमें कमेंट करकर बताए कि आपको उनका किरतार कैसा लगा